एक जंगल में बहुत सारे पक्षियाँ रहा करती थी। उसमें से एक पक्षी काफ़ी गरीब थी और मजबूर थी। उनकी एक बेटी थी, वह भी बहुत छोटी थी और मम्मी से काफ़ी सारा बात करती और वह चिड़िया का पूरी जंगल में चर्चा चलता। सभी उसके शिकायत किया करते। कौवा और मोर भी काफ़ी बातें करते और उसे शिकायत करते। पूरा जंगल उस चिड़िया की शिकायत करती क्योंकि वह सभी चिड़िया उससे काफ़ी अमीर था। पेड़ भी उसे देख शिकायत करती। जब भी वह चिड़िया उससे उस रास्ते से होकर जाती तो उसको उसकी शिकायत ही मिलती। वह काफ़ी दुखी होती पर क्या कर सकती थी। तभी उसे एक वृक्ष ने सामने आकर बोला, बेटी, मैं तुम्हारे इस समस्या को समझ सकता हूँ। जाओ, तुम्हें एक बगल का पेड़ में पैसा फरने वाला पेड़ है, उससे पैसा ले लो। और वह पेड़ के पास गई तो देखा इतना सारा पैसा। वह काफ़ी खुश हुई और वह उसमें से कुछ पैसा तोड़कर वह फिर अपने घर के पास आई और उससे मार्केट कर काफ़ी अच्छा खाना पकवान बनाकर खाई और खुश थी और सभी जंगल में से एकदम राजा का ज़िंदगी जी रही थी। फिर सभी चिड़िया को उसकी अमीरी पसंद नहीं आया और फिर उसे शिकायत करने लगे, पर वह चिड़िया किसी की नहीं सुनी और एक नई घर ले ली और उस घर में रहने लगी और वह पैसा पेड़ से तोड़ती और उससे अपना जीवन बसेरा करती और खेत में भी काम करती। एक दिन पर्वत महाराज बोले, बेटी, तुम्हारी समस्या तो निदान हो गया, लेकिन तुम यहाँ पर खेती करो और हम तुम्हें अच्छा धन उपजा देंगे और तुम और अमीर हो जाओगी। यह बात सुन वह खेती करने लगती है और काफ़ी हरा भरा उसका खेत हो जाता है और सुखी पूर्वक वह जीती।